आपको ये समझ नहीं आ रहा है कि आज के डेट में, आज के जनरेशन में, आज के ज़माना में मैं कौन सा ऐसा काम करूं जिस काम को करके मैं अच्छा पैसा कमा सकता हूं, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप इस वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहें और आप एक एक बात को ध्यानपूर्वक सुनें और समझें और ये मन ही मन कंप्रोमाइज करें कि क्या इस काम को अगर हम सीख लेते हैं और करना शुरू कर देंगे तो क्या वाकई में पैसा कमाएंगे या नहीं। अगर नहीं तो आप कमेंट करके बताइएगा कि हाँ आपने गलत बोला है, आपने झूठ बोला है दोस्तों। और आपको लगेगा कि नहीं यार ये बंदा जो बोल रहा है ये सही बोल रहा है, अगर ये जो जो काम बताया है, जिस भी काम के बारे में बताया है, अगर इस काम को सीख लेता हूँ और इस काम को करना शुरू करते, कर देता हूँ तो बहुत अच्छा इनकम करने लगूंगा। देखिए, पहली बात यह है कि आज के डेट में ज़्यादातर लोग इस बात को लेकर कंफ्यूज है कि मैं कौन सा काम करूं। कुछ लोग काम भी सीखना चाहते हैं कि कौन सा काम सीखूं तो आगे चल के ऐसा पै-, अच्छा पैसा कमाऊं। वो भी कंफ्यूज है कि कौन सा काम सीखूं, सीखूं तो कौन सा काम सीखूं और करूं तो कौन सा काम करूं। इस वीडियो में जो भी काम बताया गया है आप इस काम के बारे में ज़रूर सोचें और सीखना शुरू करें। अगर सीख लिए दोस्तों तो यकीन मानिए आपको अपने मेहनत के दम पर तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार कमाने से कोई नहीं रोक सकता है। तो सबसे पहला काम ये है कि आप केक बनाना सीख जाओ, केक बनाना सीख जाइए। यकीन मानिए केक बनाना अगर सीख गए दोस्तों तो बहुत पैसा कमाएंगे आप। आप थोड़ा केक के बारे में इमेजिन कीजिए। हर लोग आज की डेट में केक का शौकीन हो गए हैं, हर लोग कुछ ना कुछ छोटा मोटा फंक्शन प्रोग्राम में केक काट दे रहे हैं। अगर आप कंफ्यूज में है कि मैं क्या सीखूं तो आप केक बनाना सीख जाइए, केक में भी आप अच्छा पैसा कमाएंगे। आप थोड़ा एक मिनट केक, केक के बारे में सोचिए कि आजकल के डेट में थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा फंक्शन प्रोग्राम में लोग केक काट रहे हैं या नहीं, केक का डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है या नहीं। आप खुद सोचिए, बर्थडे में केक कटना ही कटना है, किसी का एनिवर्सरी हुआ तो केक कटना ही कटना है। आप ये मत सोचिए कि रोज़ बर्थडे नहीं हो रहा है, रोज़ एनिवर्सरी नहीं हो रहा है। मेरे भाई दुनिया बहुत बड़ा है, हर डे पर डे किसी ना किसी का बर्थडे रहता है, किसी ना किसी का एनिवर्सरी रहता है। तो आप केक बेफिक्र टेंशन फ्री होकर सीखना शुरू कीजिए और केक बेचकर भी दोस्तों आप अच्छा पैसा कमाएंगे। मैं आपको बताता हूँ, आज के डेट में कोई भी केक दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ से कम में नहीं मिलता। और उसकी लागत कितनी आती है बनाने में जानते हैं? मात्र साठ पैंसठ रुपया। मेरा एक क्लोजली मेरा भाई है, मामा का लड़का है, वो खुद बताता है कि ज़्यादा से ज़्यादा साठ पैंसठ, अगर बड़ा केक बनेगा तो उसमें लागत ज़्यादा होती है, लेकिन एकदम छोटा जो मार्केट में दो सौ तीन सौ का केक मिलता है दोस्तों, उसकी लागत बनाने में जो लगती है साठ से पैंसठ रुपया, उससे ज़्यादा नहीं लगता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अगर सीखना चाहते हैं तो केक बनाना सीख जाइए और केक का बिजनेस कर दीजिए, आप बहुत अच्छा पैसा कमाएंगे। दूसरा business idea के बारे में बताऊं दोस्तों, तो दूसरा जो business idea है जो सीखने के लिए है वो है मिठाई बनाने का काम। आप मिठाई बनाना सीख जाइए। देखिए, आप फिर कुछ उल्टा मत सोचिए, मैं जो बता रहा हूँ इस पर थोड़ा सा फोकस कीजिए, ध्यान दीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, मिठाई बनाने का काम में भी बहुत पैसा है। ये यकीन मानिए, आप जितने लोगों को देखते हैं, बड़ा बड़ा जो मिठाई का दुकान दिखता है, क्या वो मिठाई खुद से बनाते हैं? बिल्कुल नहीं। वो कारीगर रखे हुए हैं मिठाई बनाने के लिए। वो कारीगर कितना पेमेंट लेता है जानते हैं? मेरा एक दोस्त है, क्लोजली क्लोजली दोस्त है, अगर आप कहेंगे मिठाई बनाना आप सीखना चाहते हैं तो मैं उसका नंबर दे दूंगा, आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उसका नंबर दे दूंगा, वो आपको मिठाई बनाना सिखा देगा। वो कारीगर है, वो कारीगर है मेरे भाई, वो कारीगर है। महीने का जानते हैं कितना कमाता है? खिला पिला कर उसको चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार देता है दुकान वाला। दुकान वाला देता है उसको खिला पिला कर चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार वो पर मंथ कमाता है। तो इसीलिए मैं मैं बोल रहा हूँ दोस्तों कि आपको अगर सीखने का कुछ चाहत है तो आप मिठाई बनाना भी सीख सकते हैं। कौन सा मिठाई? हर तरह की मिठाई, हर तरह का मिठाई, जैसे काजू बर्फ़ी हो गया, पेड़ा हो गया, रस माधुरी हो गया। मिठाई में बहुत तरह का मिठाई होता है दोस्तों। अगर आप मिठाई दुकान पर जाओगे तो आपको तरह तरह का मिठाई दिखेगा, वो सबकी मैं बात कर रहा हूँ। खोआ का मिठाई बनाना सीख जाइए, छेना बनाना सीख जाइए, पनीर बनाना सीख जाइए, या बहुत सारा मिठाई दुकान में जो लोग भी मिठाई दुकान किए हुए हैं, आप एक बार उस पर जाकर नज़र मारिएगा दोस्तों, बहुत सारा मिठाई देखने को मिल जाएगा। मैं वो सब मिठाई बनाने की और सिखाने की, सीखने की बात कर रहा हूँ। आप अगर मिठाई बनाना भी सीख जाएंगे तो बहुत अच्छा पैसा कमाएंगे। आप अगर शुरुआती की मैं बात करूँ दोस्तों, एक छोटा कारीगर जो मिठाई बनाता है, सब मिठाई जानता है, हल्का फुल्का जो मिठाई बनाना जानता है, वो भी अठारह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार वो भी कमाता है। अगर आप पूरे अच्छे तरीके से मिठाई बनाना सीख जाएंगे तो दोस्तों आप बहुत अच्छा पैसा कमाएंगे। ये सीखने वाली चीज़ है। मिठाई का डिमांड कभी ख़त्म होने वाला नहीं है, चाहे वो किसी का शादी हो, विवाह हो, पार्टी हो, फंक्शन हो, प्रोग्राम हो या मिठाई दुकान हो। आप यकीन मानिए, ये मिठाई सीखने का भी कला बहुत ज़बरदस्त है। आप ये मत सोचिए कि क्या यार ये कोई काम है क्या, काम बहुत बढ़िया है दोस्तों, काम बहुत बढ़िया है। आपके सोच में भले उल्टा सीधा चल रहा है, लेकिन हमारे ख्याल से मेरा जो दोस्त है, जो कारीगर है दोस्तों, वो बहुत अच्छा पैसा कमाता है। चालीस हज़ार, बयालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार से कम कोई दुकान वाला उसको देता ही नहीं है। वो बहुत खुश रहता है दोस्तों। तो मैं इसलिए कर रहा हूँ, अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं तो पहला मैंने आपको बताया केक बनाना सीख जाइए, दूसरा मैंने आपको बताया कि मिठाई बनाना सीख जाइए, तीसरा मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों कि तीसरी जो चीज़ है बाइक रिपेयरिंग करना।
बाइक रिपेयरिंग करना सीख जाइए। अब देखिए, आपको लगेगा कि हाथ में काला काला लग जाएगा, ये वो दिस डेक, बहुत तरह के बात दिमाग में आपके आएगा, लेकिन आपको इस बात को नहीं परवाह करना है। मैं जानता हूं कि आप जब तक कोई भी काम सीखे नहीं है तो आपको अकबक लगेगा, आपको अटपटांग लगेगा, लेकिन जैसे आप उस काम को करने लग जाइएगा, सीखने लग जाइएगा, दिखाई देने लगेगा कि यार मैं तो ये जो सीख रहा हूँ ना, इसमें पैसा बहुत है। आप सीखने शुरू करेंगे ना तो आपको लगेगा कि यार इस काम में तो पैसा बहुत है। आप यकीन मानिए, क्या बाइक रिपेयरिंग करना अगर आप सीख जाएंगे तो क्या पैसा कमाएंगे कि नहीं? क्या बाइक की कमी है? चाहे आप शहर से हो या गांव से हो। गांव के लिए तो बहुत अच्छा ऑप्शन है, शहर के लिए तो शहर का तो बात ही अलग है भाई। वही मैं कह रहा हूं दोस्तों कि आप बाइक रिपेयरिंग करना सीख जाइए। बाइक रिपेयरिंग में भी बहुत अच्छा इनकम है। बस थोड़ा सा चैन टाइट कर दिए बाइक का, दस रुपया बीस रुपया ले लीजिए, थोड़ा सा इधर उधर टाइट कर दिए, बस दस बीस रुपया आ जाएगा। और मैं दस बीस की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर आप गाड़ी सर्विसिंग करते हैं तो बहुत अच्छा पैसा कमा लेंगे। और बाइक की कमी नहीं है, रिपेयरिंग वालों की कमी है, बाइक रिपेयरिंग दुकान की कमी है, लेकिन बाइक रिपेयरिंग करवाने वालों की कमी नहीं है। आप ये मत देखिए कि हाथ मेरा काला हो रहा है, हाथ मेरा काला हो जाएगा, मेरे भाई बहुत अच्छा पैसा कमाओगे। आप अगर सोच रहे कि मैं क्या करूं या क्या सीखूं, तो ये सीखने वाली स्किल मैं आपको बता रहा हूं कि ये सब चीज़ आप सीख सकते हैं और ये कभी बंद होने वाला नहीं है। बाइक रिपेयरिंग क्या लगता है आपको कभी बंद होने वाला है? नहीं। बाइक का डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है, कारीगर वही है, कारीगर की बढ़ोतरी नहीं हो रही है, लेकिन बाइक खरीदने वालों की बढ़ोतरी हो रही है। आप एक एक बाइक दुकान पे जाओगे दोस्तों तो पाँच पाँच, तीन तीन, चार चार, दस दस बाइक रिपेयरिंग करने के लिए या कुछ ना कुछ करवाने के लिए वहाँ पे खड़ी है, लाइन में लगना पड़ता है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों कि आप बाइक रिपेयरिंग का काम भी सीख कर शुरू कर सकते हैं। और बाइक रिपेयरिंग करने के लिए पैसा थोड़े देना है यार, कहीं भी आपके अगल बगल में जो बाइक रिपेयरिंग करता होगा या दुकान होगी, उससे आप कहोगे कि मेरे भाई हमको थोड़ा बाइक रिपेयरिंग करना सीखना है, वो आपको रख लेगा। वो शुरू में कहेगा कि मैं आपको कुछ देने वाला नहीं हूँ, मैं खाना पीना कुछ नहीं दूंगा, पैसा भी नहीं दूंगा। आप बोलो कि चलो ठीक है, सिखा तो दोगे कम से कम, बस आपका काम सीखना है। आप कुछ दिन सीखिए, आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप पकड़ने वाले होंगे, अगर आपके अंदर मन में उत्साहित होगा कि यार मेरे को जल्दी बाइक रिपेयरिंग सीखना है, तो यकीन मानिए छः महीना से एक साल आपके लिए काफ़ी है। पूरा एकदम पूरा फोरफिट कर दोगे बाइक। लेकिन कब? जब ध्यान देकर सीखोगे तब। आप ये मत सोचिए कि बाइक रिपेयरिंग करने में पैसा नहीं, बहुत अच्छा पैसा है, बहुत ज़्यादा पैसा है। तो इसीलिए मैं ये सीखने वाली बात बता रहा हूँ दोस्तों, आप बाइक रिपेयरिंग करना करने का काम भी कर सकते हैं। आपको और लगता है कि यार कोई और दूसरा चीज़ बताओ जिससे मैं प्रोफेशनल के साथ सीख कर कर सकता हूँ, तो आपके लिए है मोबाइल रिपेयरिंग का काम। आप मो-, मोबाइल रिपेयरिंग करना सीख जाइए, एकदम सिंपल है।
कहीं भी आप टाइम दोगे, दो महीना तीन महीना में आपको मोबाइल रिपेयरिंग करना सिखा देगा। कब? जब ध्यान से सीखोगे तब। अब आप ये मत सोचिएगा कि मोबाइल रिपेयरिंग करने में कम पैसा है, रोज़ किसी का मोबाइल ख़राब रहता है, रहता है, आपका नहीं ख़राब है तो आप ये मत सोचिए कि किसी और का भी नहीं ख़राब रहता है। आप मोबाइल दुकान वाले पे चले जाइए, जो मार्केट में दुकान किया है मोबाइल रिपेयरिंग का, उसके पास जाइए, आपको दिखेगा कस्टमर उसके पास मिलेगा आपको, कुछ कोई चीज़ का, किसी का कुछ बिगड़ा हुआ है, किसी का कुछ बिगड़ा हुआ है। तो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों कि आप मोबाइल रिपेयरिंग करने का भी काम सीख कर पैसा कमा सकते हैं। मेरे नियर में नारायणपुर एक मार्केट है, वहाँ पे एक मोबाइल रिपेयरिंग वाला है जो शुरू शुरू मोबाइल रिपेयरिंग करता है। आज के डेट में वो इतना बड़ा कर लिया है कि एक्स्ट्रा और कई बिजनेस स्टार्ट कर दिया है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ दोस्तों कि आप जो है मोबाइल रिपेयरिंग का काम भी करके बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। ये सब सीखने वाली स्किल है, आप इसको सीखिए। ये सब में इंटरेस्ट बहुत कम लोगों का रहता है। अगर दोस्तों उससे भी हाई फाई काम सीखना चाहते हैं तो ऑनलाइन का काम सीख जाइए। ऑनलाइन आजकल का तो ऑनलाइन का ज़माना है, ये आपको भी मालूम है। ऑनलाइन पैसा निकालना, ऑनलाइन आधार कार्ड बनाना, ऑनलाइन पैन कार्ड बनाना, ऑनलाइन एक जगह से दूसरे जगह पैसा डालना निकालना, बहुत सारा ऑनलाइन में काम आ जाता है। किसी का ज़मीन की कागजात निकालना, किसी का फॉर्म फिलअप करना, किसी का कुछ न कुछ ऑनलाइन में बहुत ऐसी चीज़ें आ जाती है दोस्तों जो आप सीख कर पैसा कमा सकते हैं। आप बोल रहे हैं आपको कुछ सीखने के लिए मिल ही नहीं रहा है कि मैं क्या सीखूं। मेरे भाई सीखना चाहोगे तो बहुत कुछ है, आप ये सब चीज़ सीख कर पैसा कमा सकते हैं। काम बहुत है, बस करने वाले लोग चाहिए। तो आप इन सभी चीज़ों को सीख कर पैसा कमा सकते हैं। आइए मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही अच्छा business idea के साथ में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि इस तरह से अर्निंग से रिलेटेड वीडियोज आपको मिलती रहे।